गुड मॉर्निंग दोस्तों, Mainfo चैनल में आपका एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों आज मैं आपको Epsom salt के बारे में बताने जा रहा हूँ। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि Epsom salt होता क्या है, इसका गार्डनिंग में इस्तेमाल क्यों करते हैं और इसका इस्तेमाल करने का तरीका क्या है। तो आइए दोस्तों, आपको मैं इसकी पूरी जानकारी देता हूँ। दोस्तों आपको सबसे पहले एक चीज़ क्लियर कर दूँ, कुछ लोग Epsom salt और सेंधा नमक में बहुत कंफ्यूज रहते हैं। उनको लगता है कि Epsom salt और सेंधा नमक एक जैसे रहते हैं, लेकिन ये बिल्कुल गलत है। Epsom salt अलग चीज़ है, सेंधा नमक अलग चीज़ है। Epsom salt होता है magnesium sulphate और सेंधा नमक होता है सोडियम क्लोराइड। तो सेंधा नमक को हम लोग खाने में यूज करते हैं, लेकिन Epsom salt को हम खाने में बिल्कुल यूज नहीं कर सकते। तो आप लोग बिल्कुल कंफ्यूज मत होइएगा। Epsom salt समझ के कभी भी पौधों में सेंधा नमक मत डाल दीजिएगा, वरना आपके पौधों को फ़ायदा होने की जगह नुकसान हो सकता है। आइए मैं आपको दिखाता हूँ कि Epsom salt दिखता कैसा है। ये बिल्कुल क्रिस्टल फॉर्म में रहता है। देखिए मैं आपको निकाल कर दिखाता हूँ। कुछ इस तरह से दिखता है, बड़े बड़े क्रिस्टल रहते हैं। ये magnesium sulphate कहलाता है। इसमें मैग्नीशियम और सल्फर भरपूर मात्रा में रहता है, जो कि पौधों के लिए बहुत ज़रूरी है। इसको अगर आप ख़रीदना चाहते हैं तो ये आसानी से ऑनलाइन शॉपिंग वेबसाइट्स में मिल जाएगा, या फिर किसी नर्सरी में मिल जाएगा, या फिर आप मेडिकल स्टोर में जाके magnesium sulphate बोलेंगे तो दुकानदार आसानी से आपको दे देगा। आइए अब आपको बताते हैं कि इसका गार्डन में क्या यूज है। दोस्तों जैसा कि आप नाम देख रहे हैं, magnesium sulphate, मतलब इसमें मैग्नीशियम और सल्फर दोनों मौजूद है, जो कि पौधों के लिए बहुत ज़रूरी है। मैग्नीशियम फोटोसिंथेसिस प्रक्रिया के लिए बहुत ज़रूरी होता है और सल्फर पौधों की ग्रोथ के लिए बहुत ज़रूरी होता है। मैग्नीशियम की कमी से पौधों की पत्तियां जल्दी पीली होने लगती हैं और सूख कर गिर जाती हैं। पत्तियों को हरा रखने के लिए मैग्नीशियम बहुत ज़रूरी है। कभी-कभी सॉइल से मैग्नीशियम की भरपाई पूरी नहीं हो पाती, इसलिए हमें इसको ऊपर से देना पड़ता है।
आइए अब आपको बताते हैं कि इसका इस्तेमाल कैसे करना है। इसको दो तरीके से इस्तेमाल कर सकते हैं, या तो पानी में घोल के या फिर डायरेक्ट। देखिए मैं आपको दोनों तरीका बताता हूँ। आपको थोड़ा सा पानी ले लेना है। ये पानी में बहुत आसानी से घुल जाता है। करीब 1 चम्मच आपको Epsom salt लेना है और पानी में डाल देना है। थोड़ा देर में आप देखेंगे कि ये पानी में पूरी तरह से घुल जाएगा। जब ये घुल जाए तो आपको 1 लीटर पानी लेना है स्प्रेयर में और उस 1 लीटर पानी में आपको पूरी तरह से इसको मिक्स कर देना है।
इसको थोड़ा सा हिला लेंगे जिससे ये आसानी से पूरा मिक्स हो जाए। अब इनको पौधों की पत्तियों में छिड़कना है।
कुछ इस तरह से स्प्रेयर से आपको पौधों की पत्तियों में इसका छिड़काव करना है। पत्तियां इसमें से मैग्नीशियम को आसानी से एब्जॉर्ब कर लेंगी और फोटोसिंथेसिस प्रक्रिया आसानी से होगी, जिससे ये हरी भरी रहेंगी और पौधा आपका हेल्दी रहेगा। और दूसरा तरीका अब आपको मैं बताता हूँ। दूसरा तरीका है, पहले ऊपर की मिट्टी की गुड़ाई कर लीजिए, जिससे कि ऊपर की मिट्टी पूरी फैल जाए। फिर इसमें हम थोड़ा सा Epsom salt डाल देंगे। कुछ इस तरह से इसमें Epsom salt डाल देना है और फिर मिट्टी से इसको वापस से ढक देना है। तो ये दो तरीके हैं, जिस तरीके से आप Epsom salt यूज करना चाहें उसको आसानी से यूज कर सकते हैं। दोस्तों, आपको एक चीज़ याद रखना है कि Epsom salt का ज़रूरत से ज़्यादा इस्तेमाल नहीं करना है, क्योंकि कोई चीज़ की कमी अगर नुकसानदायक है तो उसकी अधिकता भी बहुत नुकसानदायक है। तो अगर आप एक बार पौधों में इस्तेमाल करते हैं तो उसका रिजल्ट देखने के लिए करीब 8 से 10 दिन वेट करना है। दोबारा इस्तेमाल करना चाहते हैं तो करीब 1 महीने बाद फिर से इस्तेमाल कर सकते हैं। इससे रिलेटेड अगर आपकी और भी कोई क्वेरी हो तो कमेंट में आप लिख सकते हैं, या फिर पौधों से जुड़ी कोई भी समस्या हो आप कमेंट में बताइए, मैं अगले वीडियो में उसका निराकरण आपको ज़रूर बताऊंगा। वीडियो अच्छा लगा हो दोस्तों तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा।